हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए एक और वीडियो लेकर आ गई हूँ। आज की वीडियो में हम इस sweater का जो सेकंड पार्ट है, इसमें हम गले की, मैंने इसमें कटिंग कैसे की है वो मैं आपको बताऊंगी। उसका मेजरमेंट मैं बताऊंगी आपको कि मैंने इस के गले में कैसे कटिंग की है। और जो पहला पार्ट है इस sweater का, उसमें मैंने आपको बता दिया है कि इसमें मैंने कितने फंदे लिए हुए हैं, कितनी लेंथ है, कहाँ पे घटाया बढ़ाया, सब कुछ मैंने उसमें मेज़र किया हुआ है। मैं फिर से आपको एक बार रिपीट कर देती हूँ। सौ फंदे डालने के बाद देखिए इसमें सौ फंदे डाले, स्मॉल साइज़ का sweater है, जेंट्स sweater. दो सीधे दो उल्टे का ये बॉर्डर बना है और बॉर्डर देखिए कितने इंच का बना है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितना चौड़ा बॉर्डर चाहते हैं। तो यहाँ से देखिए ये लगभग दो, दो से ढाई इंच का बॉर्डर है। उसके बाद कलर चेंज करते हुए मैंने, और उसके बाद मैंने देखिए यहाँ पे बढ़ाया नहीं है, बिल्कुल सीधा सीधा बुनते हुए चली गई हूँ। और ये नौ नंबर की सिलाई से मैं पूरा, पूरे प्रोजेक्ट को मैं नौ नंबर की सिलाई से बनाऊंगी। बॉर्डर भी मैंने नौ नंबर की सिलाई से बनाया है और ऊपर भी मैं नौ ही नंबर लगा रही हूँ। तो देखिए यहाँ पे पूरी लेंथ इसकी लगभग सत्रह से अट्ठारह इंच है, बॉर्डर से लेकर मुंडे तक सत्रह इंच, सत्रह से अट्ठारह इंच है। और उसके बाद हमें मोंढा देखिए, मोंढे की कटिंग कैसे करेंगे, तो मोंढे की देखिए गला, गला हमें घटाना होता है, तो मोंढे की कटिंग के लगभग साढ़े चार से पाँच इंच के बाद देखिए मैं आपको यहाँ पर दिखा दूँ। ये देखिए ये गले की कटिंग यहाँ पे होती है और ये मोंढा हम देख लें तो ये लगभग चार से साढ़े चार इंच यहाँ तक ये मोंढा आ रहा है। तो ये साढ़े चार इंच के बाद मैंने ये गला घटाया है। तो गला घटाने के लिए देखिए क्या क्या मैंने इसमें कितने कितने फंदे घटाए हैं मैं आपको बता दूं। सबसे पहले मैंने बीच में जो है ये सेंटर में, सेंटर में मैंने तेरह फंदे बंद किए। तेरह फंदे बंद करने के बाद और उसके बाद मैंने तीन दो एक, तीन दो एक और जो एक है वो चार बार हम घटाएंगे। हर सिलाई पे जो एक बुनकर हम फिर इधर से उल्टी और इधर से सीधी सिलाई पर एक एक फंदा घटाएंगे। तो बीच में तेरह फंदे घटाए मैंने और ये साइड में तीन दो और एक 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 एक, ये चार बार हमने एक फंदे घटाने हैं। तो इस तरीके से हम घटाएंगे, गले की कटिंग करेंगे। और ट्वेंटी फाइव पच्चीस फंदे मैंने बॉर्डर ये शोल्डर पे रखे हुए हैं। तो हम गले की कटिंग उसी तरीके से करेंगे कि जब तक हमारी पच्चीस फंदे यहाँ पर आ नहीं जाते।
फिर से मैं बता दूँ, मोंढे की 18 इंच तक करने के बाद मोंढे की कटिंग करी पाँच तीन दो एक से। उसके बाद साढ़े चार से पाँच इंच आप गले की गहराई देख लीजिएगा, अपने हिसाब से रखिएगा, कोई ज़्यादा गहरा पसंद करता है कोई कम। और मैंने देखिए इतना बनाया है, आप उसे देख सकती हैं। तो यहाँ पे साढ़े चार से पाँच इंच पे मैंने गले की कटिंग की है। तेरह इंच पहले बीच में एक साथ मैंने फंदे बंद कर दिए, फिर साइड में तीन दो और एक को मैंने चार बार रिपीट किया है। तो इधर से उल्टे साइड में और इधर से सीधी साइड पे बंद हो, होता है फंदा। उसके बाद हम मोंढे की कटिंग तब तक करेंगे जब तक हमें नौ इंच की लेंथ नहीं मिल जाती मोंढे की। और यहाँ पे पच्चीस फंदे हम रखेंगे शोल्डर पे। तो ये जो है यहाँ से लेकर यहाँ तक नौ इंच है। मैं आपको इंच टेप से नाप कर भी दिखा दूँ। ये आप देख सकते हैं, ये नौ इंच आ रहा है पूरा मुंडा हमारा। तो इस तरीके से मैंने रखा हुआ है इसका नाप। और ये जो कटिंग है बहुत अच्छी, देखिए ये कटिंग आई है गोल बिल्कुल राउंड। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो आप भी अगर इसे sweater को फॉलो कर रहे हैं तो आप भी फॉलो करिए और मेरी वीडियोस को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। और अगर आपके कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझसे पूछिए, मैं आपको ज़रूर इसका आंसर जवाब ज़रूर उसका दूँगी। Thank you.